तो हेलो दोस्तो कैसे आप सब उमीद बढ़ी होंगे तो यहाँ पर आज हमका अच्छाच्छ की केताब का इंगलिज की बुक का लेसन वन को हिंदी में समझाने वाले हैं आपको अर्थ सहत ठीक है तो यदि आप लोग चैनल पर नए है तो जल्दि चैनल को सब्सक्राइब कर दोस्तो यह आज का वीडियो बहुत ही कमेडी भरा है यानि कि बहुत ही हसी और अनन्द आने वाला है चैप्टर को पढ़ने में क्योंकि चैप्टर है ही ऐसा तो जल्दि चैनल को सब्सक्राइब कर लो चलिए फिर शुरू करते हैं तो यहाँ पर जो हमारा हेडिंग है चैनल के कि रहुआ मिए पैट्रिक से जोड़ी कहानी है इसको हमवर करना अनए पसंद बता करते हैं तो चलिए फिर हम तो देखिए जो पैट्रिक है ये क्या कहता है ने मिडिल हमवर्स जो पैट्रिक है पैट्रक महराजने कभी हम व tertek नहीं कि है वो कभी अपना होंवर्क नहीं किये थूबोर्रंग ही हैं च लग कहते हैं होंवर्क की ये बहुत बूरिंग पीक है यहनी कि वाओ काम है पाकाओ काम है इस तरह से उनका कहना है होंवर्क को ले तो ही प्लेड होकी वे होकी खेलते थे एंड बास्केटबाल एंड नाइंटेंडो इस्टीड ठीक है ना तो नहीं होकी खेलना पसंद देने क्यों होकी खेलते थे बास्केटबाल खेलते थे सब्सक्राइब इसकिछ उनके सिच्चक फॉन्हों कहा उनको को बोला इसको पैिट्रेक से बूले or your homework कि एख आर रहाक के ठेक से टीचर कि पेत्रिक अपना हूंपर करो नहीं तो कुछ awakened हनुए से नहीं आएगा लेकिन वो कर भी सकता था मतलब वो क्या कर सकता था क्योंकि उसे होमवर्क करने से नफरत थी ठीक है तो चलिए फिर दूसरा पेराग्राफ है यहां पर एक दिन की बात है फिर एक दिन ही फांड पेटरिक को एक मिलता कुछ मिलता है जो उसकी बिली थी उसके घर में एक बिली थी क्या थी कैट यहीं बिली थी तो पेटरिक न एक दिन पाया क्या पाया पलैंक खेलते वए एक इसको एक डूल कैट को एक लिचल डूल चोटे से गुड़े के साथ डूल में इस गुड़िया होती है pictured हुए गूडे के साथ खेलते हुए पेर्टरिक अपने बिली की पाया ठीक है या निकि जब उसने पाया देखा तो एक बिली चोटे से गुड़ी एक साथ खेल रही थी and he grabbed it away तो तुरंत उसने क्या किया उस गुड़े को अपने हाथ में ले लिया तो इसके आश्चर से पता चला तो इस सर्प्राइज हो गया वह एक डॉल नहीं थी क्या वह एक डॉल नहीं थी मतलब जो पैट्रिक को एक डॉल मिली थी गुड़िया मिली थी वह वास्तों में गुड़िया नहीं थी डॉल नहीं थी तो क्या थी आँगे चलके देखते हैं यहाँ पर देखो यह एक बिल्ली है और बिल्ली महरानी फिर यहाँ पर एक छोटा सा लेकिन यहाँ पर मतलब की वह डॉल ही थी वह तो एक छोटी साज का मैन था आदमी था ठीक है क्या था एक आदमी था अब कहाने में यहाँ से आने वाला है अनंद मजा अभी तक पर श्टोरी थी पेटर की क्या उसको पसंद क्या नहीं है अभी यहाँ समझाएगा तो he had a little wool shirt with old fashioned bricks यहां पर क्या कहता है he had a little wool shirt उसके पास देखोंगे उनकी छोटी चल्ट थी यानिकी छोटा सा बॉनास आजमी था वो फटे हाल कपड़े में था यानिकी फटे पुराने कपड़े पहने हुए था लेटर wool shirt उनकी shirt पहने था old fashioned पुराने जमाने के कपड़े like a witch यानिकी जैसे की bridge and high tall and high tall hat और बहुत उंची hat पहने था तो अब यहाँ पर क्या कहता है his tall hat much like he yelled तो जो छोटा आदमी था he yelled yelled का मतला होता चिलाना चीखना तो he yelled उसने चीखना कि save me don't give me back to that cat वह कहता है कि मुझे बचाओ मुझे बचाओ ठीक ना don't give me back और मुझे दुबारा उस cat के पास मत भीजना कहना का मतला यह है यह आदमी जो है छोटा आदमी यह चिला रहा है क्या चिला रहा कि मुझे उस बिल्ली के पास दुबारा मत भेजना ठीक हैете डरा हुआ है और यह भिल्ली के साथ खेल रही थी है क्या समझकि 현 करह चोटा सा डौष समझके खेल रही थी तो यहाँ पर धैट्र का जाता है ठी अच्छा वो जो छोटा आदमी है वो कहता है कि मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी करूंगा मैं उसके लिए वादा करता हूं जो भी तुम कहोगे मैं तुम्हारा एक काम करूंगा ठीक है पेटरिक को तो यकीन ही नहीं हु रहा था किया पेटरिक को तो यकीन ही नहीं हु रहा था किस पर उसे अपने आप पर भरोस नहीं हुरा था कि मैं कितना लखी हूं कितना भाकिस्तालि हूं कि मुझे ये आदमी मैं लगाया जो कि कह रहा है अपने से कि मैं तुम्हारा हमवर कर दूँगा ये तुम्हारा कोई भी काम कर दूँगा ओके तो here was the answer to all of his problems और जो उसने कहा था छोटे आदमी ने कहा था कि मैं तुम्हारे एक विस्पूरी कर दूँगा तो ये उसके लिए पैटरिक के लिए सभी प्रिष्णों का सवाल जैसा था क्योंकि उसके सवाल यही थे कि मेरा कोई हूंवर कर दे हूंवर करना पसंद नहीं तो so he said so उसने सोच करके कहा पैटरिक ने सोच कर कहा only if you do all my homework के वाल यदि तुम मेरा homework बस कर दो of the semester जब तक कि मेरा semester चलेगा ठीक ना 35 दिन का है that's 35 days 35 दिन का बचा हुआ है ठीक है ना the end of the semester that's 35 days टोटल 35 दिन का काम है तो 35 दिन तक मेरा काम करना होगा तो में homework करना होगा if you do a good enough job यहीं तुम्हें अच्छा काम करोगे यहीं तुम्हें अच्छा काम करोगे ठीक है मतलब उसने पैट्रिक न चोटे आदमी को पकड़ लिया था और बोल रहा था मैं तुम्हें दोबारा बिल्ली के पास छोड़ दूँगा ने तो मेरा homework करना होगा so I could I could even get edge तो कहता है कि मैं कम से कम A grade को तो पालूँगा I could even get up जब तुम मेरा homework कर दोगे तो मुझे कम सम A grade तो मिल जाएंगे A edge का मतलब होता A grade ठीक है फिर यहां पर the little man's face wrinkled like a disclosed strong in the hamper यहां अनन्द हैगा बिचारा फास गया हो डॉल बिल्ली के हां से बचा तो इसे कहते हैं आस्मान से गिरा तो खजूर मैटका तो यहां पर बिचारा बिल्ली से छूटकारा मिला उसे तो इसकी homework के चक्कर पड़ गया the little man's face wrinkled like a disclosed यहां पर उसका चोटा सा आदमी है जब उसने कहा पैटक नहीं कि मेरा homework करना होगा तो यहां पर उसका जो चहरा है चहरा कैसा होगा था wrinkled जूरियां पढ़े उसके चहरे में जैसे की disclose throne in the hamper जैसे की थाली पहुंचने वाले कपड़े को किसी लेकिन उस लेके प्षूटे में और किप्षूटें होती लेकिन उसे अब काम करने की वजबूरी में क्योंकि उसने पिट्रिक ने बचाया हुए उसे बिली से ठीक है तो he kicked his legs और उसने अपने पैर पटके and doubled his fist और अपने मुठ्णिया बानी गुस्चे से and he grimashed and scowled and pushed his lips और वाच चलाया गुस्चाया मतलब एक व्यक्ति जोगी गुस्चे में करता है हरकते हैं पैर पटकना हाथ बंद कर लेना एक दूसरी वोपर हाथ रख लेना दान्त मिसमिसाने इस तरह से वो गुस्चा हुआ बहुत सारा and spurs his lips oh I am cursed am I cursed but I'll do it और कहता है अरे क्या मुझे स्त्राप मिला है क्या मैं स्त्राप है थूँ कि मुझे ऐसा मुझे ऐसे दिन देखने पड़ रहे हैं मुझे इसका काम करना पड़ेगा but I'll do it लेकिन कहता है लेकिन मैं करूँगा क्योंकि उसने वादा किया था कि मैं तम्ह टू हिज वर्ड देट लेटल एलफ बिगन टू डू पेटिक्स वर्ड अब जैसा उसने कहा था उसने सच करके दिखाया रीट टू हिजवर्ड और उसने अपना वादा पूरा किया और टू टू हिजवर्ड दा लिटल एल यानि इल्प का मतला होता छोटा बहना उससे बह है ना I accept there was one glitch मतलब की एक भी रुकावाट की बिना है ना एक भी रुकावाट की बिना बिना कोई दिग्यत के उसने काम करना श्राट कर दिया इलफ डिन्ट आलवेज नो वाट टू डू एंड ही नीड़ेड है तो उसको पता नहीं था कि क्या करना क्या नहीं करना इंड ही नीडेड है तो उसे हैल्प की जरूत पढ़ती थी है एल्प में है ठीक है हीड से एंड पैट्रिक वोड़ है और वहाँ पर जो पैट्रिक था पैट्रिक को हमवर कर रहा था तो पैट्रिक वहाँ पर उसकी हैल्प करने कले था in whatever way जो भी चीज हो उस हर हाल में उसकी help करने के लिए था, ओके, I don't know this word, the elf squid while reading Patrick's homework, तो एक word था, एक सब्द था, जिसकी उसे meaning नहीं पता थी, वो नहीं जानता था, I don't know this word, मैं सब्द को नहीं जानता हूं, किसे ने कहा, छोटे बॉने ने कहा, the elf squid, जो छोटा बॉना था, squid while reading Patrick's, यानि कि Patrick का homework करते हुए, वो छोटा सा आदमी चींखा चिलाए, कि मुझे इस सब्द का आर्थ ही नहीं पता है, मैं सब्द को जानता ही नहीं हूं, है न, तो get me a dictionary, तो वो कहता है, छोटा आदमी कहता, get me a dictionary, मेरे लिए एक dictionary लाव, तो know what's even better, look up the word and sound it out by each letter, तो यहाँ पर know what's even better, जो भी हो, जैसा भी बने, look up the word and सब्द को देखो, and this is sound, तेजी से चिलाओ, ठीक न, sound it out by each letter, एक एक अच्छर को पढ़ो, क्या करो, एक एक लेटर को, एक अच्छर को पढ़ना तुमको, है न, फिर कहता है, when it came to maths, जब गड़ित की बारी आई, उसना बांकी सब्जेक्टों का हमवर करवा लिया, छोटे आदमी से, जब गड़ित की बारी आई, तो when it came to maths, पैट्रिक wise out of luck, जो पैट्रिक था, wise out of luck, मतलब की luck होता है, जो भाग होता है तो भाग जो उसका खराब था, क्यों कि मैं उस से आती नहीं थी पैट्रिक से, वैसे भी वो अपना कभी हमवर्क नहीं करता था, तो what are time tables, ठीक है, तो कहता हुए कि ये time tables क्या होती है वो छोटा बोना कहता ये वाला आदमी कहता छोटा सा जो इल्फ था छोटा आदमी था उसे फिर से गुस्ता चड़ी और वो है उसने मतलब चेहरे गुस्ते से चेहरा बनाया अपना याषए डवी नेवर नीट डअड और कहता है कि हम बोनों को कभी भी ऐसे कामों की जरुथ नहीं पड़ी हमने कभी पढ़ा लिखा नहीं है तो हम से आता भी नहीं है ठीक है और यह देखो किताबों की ऊपर बैठा हुआ तो हीर सेट डाउन वी साड़ मी तो कहता है यहां मेरे पास आओ और मेरे बगलने बैठो यह सिंप्ली मस्ट गाइड मी तो तुम्हें सिर्फ मेरी गाइड करना मुझे बताना है कौन कहता है छोटा आदमी कहता है उस पैटरिक से elves know nothing of human history जो बॉने लोग होते हैं छोटे आज में होते हैं वो मानों के history के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं क्योंकि बड़े लोग क्या पढ़ते हैं क्या नहीं पढ़ते हैं ठीक है हुआ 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 है तो यहां पर डिवीजन एंट फ्रेक्शन हीर सिट डाउन विशाड मी एल्व जनू क्या आता है कि एल्व जनू नथिंग अबाउट हुमर हिस्ट्री मानों एथिहास के बारे में छोटे बॉनों कुछ भी पता नहीं है तो देम इट्समिस्ट्र इनकी लिए तो यह एक रहस्य क्या है चोटे इंसानों के लिए तो अपनी बड़ी दूनिया के लोगों के जो चीजें वढ़कर है गुस्य सी ठराता है जाओ लाइट पूस्त काल मं झाओ और मुस्छे किताब है लाओ, more and more books, जितनी भी किताब हो, सभी लाओ, जितनी ज़्याद हो सकते हैं, and you can help me read them too, और तुम भी मेरी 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 कर सकते हैं, उनको पढ़ करके, फिर as a matter of fact, दर असल, दर असल में क्या हुआ, every day in every way, as a matter of fact, दर असल में, या वास्तों में, every day in every way, हर दिन, हर तरह से, that little elf was a nag, जो छोटा था, बोना था, वो हर दिन, हर तरह से, elf was a nag, मतलब की, गुन-गुन था, और गुन-गुनाया हुए था, गुस्ता था, है ना, इस तरह से, उसका बरताव जो था, वो अलग था, पेट्रिक वाज वर्किंग हाडर देन इवर, एंड, जो पेट्रिक था, पेट्रिक जाधिक महनत कर रहा था, बोने आदमी के साथ, पेट्रिक वाज वर्किंग हाडर, है ना, पहले से कही जाना, बहुत जादा महनत करता था, वो देन इवर, जैसे कि उसने पहले कभी किया हुआ मैसे नहीं हुआ वाज गएंग टो स्कूल और स्कूल डेली जा रहा था विद इज आइज पफट एंड ब्लेरी वह अपनी फूली हुई आखो प्लूली और धुंदली यह आखो साथ मतलब की रात भार पढ़ता था वो तो उसकी आखा फूल जाती थी धुंदला दिख और जो छोटा बहुना था वो जाने के लिए या उसे छुटी मिल गई क्या हो गई उसे छुटी मिल गई मतलब उसका हॉमवर्क 35 देश दिन कंप्लीट हो गए थे स्कूल का आखरी दिन आ गया था तो अब उसे आखरी दिन तक ही रुकना था एज फॉर हॉमवर्क जैसे हुमवर्क की बात करें देयर वाज नो मोर अब हुमवर्क खतम हो चुका था हुमवर्क अब नहीं था तो जैसे उसने अपना प्रॉमिस पूरा किया उसके दिन पूरे हो गए तो सांत और बड़ी चुपके से है ना पीछे वाले डूर से बैक डूर से इस लिप डाउट का हुआ है खिसा गया चुपके से निकल गया पीछे वाले डूर से अब क्या हुआ फिर आंगे देखो पैट्रिक गॉट हिज एस और पैट्रिक गॉट हिज पैट्रिक को ए ग्रेड भी मिले पैट्रिक ने भी मेहनत किया था पढ़ने में तो पैट्रिक को ए ग्रेड भी मिले His classmates were amazed उसके जो साथी थे आचर में थे अचमित थे His teachers smiled and were full of praise लेकिन जो उसके सिच्छक थे वो बहुत खोस थे and full of praise और काफी प्रिसंसा भी की Patrick की and his parents they wondered that had happened to Patrick तो उन्हें तो आचर था उनके पिता जी को माता पिता को आचर था उन्हें लगा कि यार Patrick को क्या हो गया भाई अचानक से इसमें बहुत परुरता ना आया है He was now the model kid और अब वह model kid बन गया मतलब क्यों है एक मिसाल बन गया एक नमूना बन गया पढ़ाई के छित्र में सभी जो अपने class के बच्चे थे के लिए वह एक model बन गया उनके लिए एक आधर्स बच्चा बन गया है ना अब उसको दिखकर के बच्चे मोटिवेट होते थे अब क्लिंड हिज रूम डिडिड हिज चॉर्स या कॉर्स वाज चियर्फुल अब वह अपना रूम साथ किया उसने और अपने होवर डिली करता था वह बहुत खोस भी था नेवर रूट और जो उसका बरता हो था बदल गया था पहले रूट था भी अच्छा बरता हो गया था उसका ऐसा लगता था जैसे उसने अपना पूरा एटिटिवड ही चेंज कर लिया है तो यू सी देखिए ठीक न देखिए इन दा एंड आखरी में यह दिबात करें तो पेट्रिक इस्टिल थाट ही हीड मेट देट टिनी मैन डू आल हीज हम वरक तो पेट्रिक इस्टिल थाट पेट्रिक को अभी लगता था कि उसने मजबूरन में उस काम को करवाया है he'd met that any man do all work मजबूरन में उस छोटे आदमी से काम करवाया है ठीक है किसको लग रहा था पैट्रिक को लेकिन but I'll share a secret लेकिन मैं एक रहस की बाद बताता हूं secret की बाद बताता हूं just between you and me तुम्हारे और मेरे वीज़ की बात है it wasn't the elf यह कोई छोटा बॉना नहीं था पैट्रिक हैड डन इट हिमसेल्फ पैट्रिक ने खुद ही अपना यह पूरा हुमर किया था सब कुछ किया था उसने सोचा था और जो डॉल था वो elfman था बॉना आदमी था वो एक बहाना था वास्तों में यह पैट्रिक ही था ठीक है ना जो लेसन लिखागा यह लेसन लिखागा कैरोल मूरेन यह कैरोल मूरेन ठीक है तो यह लेसन हमारा खतम होता मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेसन के साथ